हैलो दोस्तों नमस्तार मौसम तक राजस्तान डिया आटीशनल पर आप सभी का हार दिख स्वाग थें आएए दोस्तों बात करते हैं आने वाले 120 कंटों के अंदर राजस्तान में कैसा रहने वाला है मौसम और किन-किन इलाकों में होने वाली हैं बारिश की गददिया और अगले 120 कंडों के बाद देखा जाई तो राजस्तान की किनकिन जिल्लों में मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा और किनकिन जिल्लों में तेज बारिश के साथ ओलावस्टी होने की सिंभावना है ये समपूरण जानकारी आपको इसी वीडियो में दी जाएगी तो दोस्तों वीडियो को अन्तक जरूर देखें और समपूर्ण भार्त के मांशून पुरुवानमान 2021 का वीडियो आपको इस सेनल पर जल्दी उपलब्ध होगा जिसके लिए आप हमारे सेनल मौशूम तक राजस्थान डियार्ट को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि राजस्थान का मौशून पुरुवानमान का वीडियो अलग से यह डाले यह न डाले यह आप कमेंट करके जरूर बताएं जिसके माध्यम से हम बता सकेंगे कि राजस्थान में कैस परकार से मानसून की बारिष रहने वाली हैं और किन-किन इलाकों में किस परकार से मानसूनी बारिष का वित्रन रहने वाला हैं ये समपूरुन जानकारी आपको आने वाले वीडियो के मद्यम से हम जरूर देंगे तो वर्तमान में देखा जाई तो समपून भात में किस परकार के मौशमी शिष्ट में बने वे हैं मौशमी शिष्ट मों की बात के हैं जो पहले मजबूस सक्रिये डबलो डी आया था वो आगे निकल चुका हैं जिसके परबाव से डबलो डी की बारिश की गद्मियां आज से राजस्थान के अंदर समाप्त होते हुए नजर आ सकती हैं परंतु अरवसगरी के आसपास बने हाई प्रेसर के परबाव से अरवसगरी साका से आने वाली नमीक का परबाव राजस्थान से गुजरात के कहीं इलाकों में माराष्ट मद्यपर्दिस के कहीं इलाकों तक देखनी कुमल रहे हैं जिसके प्रभाव से इन चत्रों में कमदबाव कर सेतर बने हुए हैं, जिसके प्रभाव से कहीं इलाकों में खंड बर्ष की गद्यां उधिपूर्शंभाग, कोटा संभाग, भटपूर्शंभाग के कहीं इलाकों में संभावी थे हैं। राजिस्तान के पस्यमी इलाकों में भी देखा जाई तो अगले 120 कुर्टों के दोना राजिस्तान के जोदपूर संभाग, पालिच संभाग के कहीं इलाकों में भी खंड वर्ष की गदियां देखने को मिल सकती हैं। उत्री राजस्तान के इलागों के बात करें तो सरी गंगानिगर के कहीं इलागों में हनमानिगर के आसपास इलागा करने संपूर्ण विकंदेर से इलागों के इलागों में बादलों की आवेज़ाई की साथ कहीं की हलकी मुंधामादी अगले 120 कुन्टों तक संभावी थे है वर्तमान में देखा जाई तो संपूर्ण राजिस्थान में किस प्रकार से बादलों की गतलियां बनी हुई है विसे इस तर बात करें तो उत्री राजिस्थान के आसपास वर्तमान में विकंदर से उत्री से लगा कर जगसरी गंगानेगर हिन्मान की दक्षिन इलाकों से इलाकों में और जोद्पूर्व पाली संभा की कुछ इलाकों में हलकी खंड बारिश की अधिया से संभावी थे हैं बाकी देखा जाए तो राजिस्तान की संपुर्ण मध्देपसिमी इलाकों में मौश्रम मुख्यता श्रुष को देखने को मिलेगा और पंद्रा मई के которого AUDIENCE-ANSWD प्लस अरभ सागरी साका से आने वाले नमीक के प्रभाब से फिर से राजिस्तान की कुछ इलाकों में प्रीमान्सूनी बार्ष की गधियां देखने को मिल सकती हैं उससे प 미ले तो राजिस्तान में कोई विश्यस्ष की गधियों के साथ कि पह साथ रात की बात देख तो अगले कुछ दिनों के अंदर राजितान में एक बाद फिर से तापमान में वर्दी देखने को मिलेगी। प्रवाव से संपून भारत में आपको बारिश की गद्यों में बड़ुत्री और कई इलाकों में प्रिमान सुनी बारिश की गद्या देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों मौराजिस्तान की मौसम स्चुड़ी हर अपडेट पाने के लिए हमारी मौसम तक राजिस्तान DRT को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि हमारे द्वारदी की जानकरी आपको कैसी लगी और वीडियो को लाइक जरूर करें।